अस्सलाम वालेकुम students and welcome back to our YouTube channel. आप देख रहे हैं M Ahmad Nazeer चैनल। जी बेटे, आज का हमारा चैप्टर नंबर टेन का लेक्चर नंबर सेवन है 10th class की बायोलॉजी की बुक से। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Respiratory Disorder। प्रीवियस लेक्चर में, प्रीवियस video में आपने देखा था मैकेनिज्म ऑफ ब्रीदिंग, जिसमें हमने कहा था कि दो स्टेप्स हैं, इनहेलेशन और एक्सहेलेशन। इन दो स्टेप्स को कंप्लीट करते हुए ब्रीदिंग का प्रोसेस कंप्लीट होता है। Respiratory Disorder में हम देखेंगे तीन, अ, यहाँ पर हमारे सामने डिसऑर्डर्स हैं। एक डिसऑर्डर आपकी बुक से कट हुआ हुआ है smartsyllabus में, ठीक है। एम्फिसीमा जो है वो आपकी, अ, अब smartsyllabus में इंक्लूड नहीं है, तो हम उसे नहीं पढ़ेंगे। कौन कौन से हैं? ब्रोंकाइटिस है, न्यूमोनिया है और एस्थमा, ठीक है। तो बेटे हम स्टार्ट करते हैं। पहला है हमारा ब्रोंकाइटिस। बेटा ब्रोंकाइटिस का वर्ड जो है ये दो वर्ड्स की कॉम्बिनेशन से मिलकर बना है। ब्रोंकाई से हमें दो बातें पता चलती हैं, ब्रोंकाई और ब्रोंक्यूल। हमने पढ़ा था ना ब्रोंकाई और ब्रोंक्यूल्स क्या होती हैं। ट्रैकिया डिवाइड होता है तो ब्रोंकाई बनाता है और ब्रोंकाई फर्दर डिवाइड करता है तो ब्रोंक्यूल्स बनाता है। आइटिस का जो वर्ड होता है बेटे, आइटिस, आइटिस का मतलब है इन्फ्लेमेशन। क्या कहा मैंने? इन्फ्लेमेशन। आपने इस तरह के और भी वर्ड्स देखे होंगे, सुने होंगे, जैसे कि हेपेटाइटिस सुना है आपने। हेपेटाइटिस मैं आपको इन्फॉर्मेशन बता रही हूँ, ठीक है बेटा, ताकि आपको ये याद भी रह जाएगा और आपको एक नई बात भी पता चल जाएगी। हेप, ये भी दो वर्ड से निकला है, हिपैटिक। हिपैटिक का वर्ड बेटा यूज़ हो रहा है लिवर के लिए होता है, और आइटिस का मतलब यहाँ पर भी है इन्फ्लेमेशन। तो बेसिकली मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि जहाँ पर भी आइटिस का वर्ड आता है उसका मतलब होता है इन्फ्लेमेशन। तो हेपेटाइटिस का मतलब क्या हुआ? इन्फ्लेमेशन ऑफ लीवर। तो हेपेटाइटिस ये होता है। और ब्रोंकाइटिस क्या है? ब्रोंकाई या ब्रोंक्यूल्स का इन्फ्लेमेशन हो जाना, ठीक है। तो इन्फ्लेमेशन कैसे होती है उनमें? तो वो इस तरह से होती है कि, अ, ब्रोंकाई या ब्रोंक्यूल्स क्या है? ट्यूब्स हैं बेसिकली। तो उन ट्यूब्स के अंदर एक्सेसिव सिक्रीशन होना शुरू हो जाती है म्यूकस की, उनकी दीवारों से म्यूकस सिक्रीट होना शुरू हो जाता है और ट्यूबुलर वॉल जो है वो स्वेल हो जाती है, जिसके नतीजे में ट्यूबुलर वॉल जो है वो नैरो हो जाती है। यानी कि आप देखें कि ये क्या है, ये एक ट्यूब है और इस ट्यूब के अंदर वाले जो सेल्स हैं वो क्या करेंगे, वो म्यूकस रिलीज़ करना शुरू कर देंगे। और जब वो म्यूकस रिलीज़ करना शुरू कर देंगे तो क्या होगा, अंदर की दीवारों में ये स्वेलिंग हो गई, ठीक है, उसके सिक्रीशन की वजह से। और सिक्रीशन के नतीजे में क्या हो गया कि जो हमारी ट्यूब है उसका रास्ता क्या हो गया, तंग हो गया, नैरो हो गया, ठीक है। तो ब्रोंकाइटिस क्या है? Bronchitis is the inflammation of bronchi और bronchioles. It is due to the excessive secretion of the mucus which results in the swelling of the tubular wall and narrowing of the tubular wall, ठीक है। अब इसकी कॉजेज क्या हैं, किस वजह से ब्रोंकाइटिस होता है? तो जब भी कोई ना कोई वायरस, बैक्टीरिया या फिर कोई ना कोई केमिकल इरिटेंट हमारे एयर पैसेजवे में एंटर होता है और हमारे ब्रोंकाई और ब्रोंक्यूल में से गुजरता है तो वो बेसिकली ये सारे काम करवाना शुरू कर देते हैं, एक्सेसिव सिक्रीशन ऑफ म्यूकस, और उसके नतीजे में फिर इन्फ्लेमेशन होती है ब्रोंकाई की या ब्रोंक्यूल की, ठीक है। वायरसेस, बैक्टीरिया या केमिकल इरिटेंट, ये शॉर्ट क्वेश्चन है बेटा पास्ट पेपर का कि write down causes of bronchitis, तो आप सिर्फ तीन बातें हैं वो बता देंगे, वायरस, बैक्टीरिया और केमिकल इरिटेंट। उसके बाद जो है difference between two types of bronchitis भी है, सिम्टम्स ऑफ ब्रोंकाइटिस भी है। तो ये इंशाल्लाह चैप्टर कंप्लीट होने के बाद जब हम पास्ट पेपर डिस्कस करेंगे तो मैं आपको सबके सब क्वेश्चंस डिस्कस करूँगी, ठीक है, आपके साथ। तो ब्रोंकाइटिस के बेटा दो टाइप्स हैं, एक है एक्यूट ब्रोंकाइटिस, एक है क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस। तो ये भी डिफ्रेंशिएट आ जाता है कि differentiate between acute and chronic bronchitis. इनमें कुछ ख़ास डिटेल में नहीं बताया हुआ, यहाँ पर सिर्फ एक बात है, एक्यूट जो है ये दो हफ्तों के बाद जो है, टू वीक्स के बाद जो है पेशेंट रिकवर हो जाता है, यानी कि जब भी उसे ब्रोंकाइटिस हुआ वायरस, बैक्टीरिया, केमिकल इरिटेंट के नतीजे में दो हफ्तों के बाद वो ठीक हो जाएगा, ठीक है। जबकि क्रॉनिक जो है उसमें three months to two years भी लग जाते हैं। ये दोनों बातें एमसीक्यू के लिहाज से भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट है कि जो एक्यूट ब्रोंकाइटिस जिसे होता है, यानी कि ब्रोंकाई या ब्रोंक्यूल इन्फ्लेम कर गई है, एक्यूट में वो जल्दी ठीक हो जाता है और जब ठीक हो जाता है तो कोई परमानेंट डैमेज नहीं होता इन पार्ट्स को, ब्रोंकाई या ब्रोंक्यूल को। लेकिन जब क्रॉनिक होता है तो उन्हें बहुत ज़्यादा सिवियर किस्म की इन्फ्लेमेशन होती है। क्रॉनिक का मतलब होता है मोहलिक, यानी कि इसमें बहुत ज़्यादा मोहलिक किस्म की इन्फ्लेमेशन होती है ब्रोंकाई या ब्रोंक्यूल में, ठीक है। तो बस यही दो पॉइंट्स लिखे हुए हैं। एक्यूट में आप लिख देंगे कि it lasts about two weeks, chronic में आप लिखेंगे it lasts about three months to two year. इसमें लिखेंगे in this the patients recover with no permanent damage, in this patients faces chronic inflammation of their bronchi and bronchioles. इसके बाद बेटा एक uh, आपकी बुक में बॉक्स में लिखा हुआ है इसी पैराग्राफ के बाद, उसमें लिखा हुआ है कि क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस जिन लोगों को होता है, उन रिसर्च के मुताबिक ये देखा गया है कि क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस किन लोगों को होता है, फोर्टी फाइव ईयर्स ऑफ एज या इससे ज़्यादा। अब देखिए कि जितनी भी ज़्यादा डिजीज़ होती हैं, सिवियर किस्म की डिजीज़ होती हैं, वो लार्ज एज में जाके ही होते हैं। ऐसा क्यों है? क्योंकि उस वक्त हमारा इम्यून सिस्टम जो है बहुत ज़्यादा काम करना कम कर देता है ना, उतना स्ट्रॉन्ग नहीं रहता है, तो इस वजह से उस वक्त हमारे पास डिजीज़ का अटैक ज़्यादा होता है। तो इसलिए फोर्टी फाइव एज या इससे ज़्यादा लोगों को क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस हो सकता है। बाकी अगर किसी को होता है इस एज से कम तो उन्हें एक्यूट होगा, ठीक है जी बेटा। इसके बाद हमारे पास है सिम्टम्स हैं। किस चीज़ के सिम्टम्स हैं? ब्रोंकाई ब्रोंकाइटिस के सिम्टम्स हैं कि जब भी ब्रोंकाइटिस होगा तो हमें कैसे पता चलेगा? आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो आप अपने ये वाले सारे सिम्टम्स बताएंगे तो वो डायग्नोज करेगा कि अच्छा आपको ब्रोंकाइटिस है। तो वो क्या है? कफ है, खांसी आती है, फीवर, आपको बुखार हो जाता है, यानी कि Respiratory Disorder में खांसी हुई, लेकिन नॉर्मल हमें जो कफिंग होती है उसमें हमें बुखार वगैरह नहीं होता है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ भी नहीं होती है। तो कफिंग हुई, फीवर हो गया, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ का मतलब है कि छोटे छोटे सांस आना, आपको सांस लेने में दुश्वारी होती है, ठीक है। क्यों होता है? क्योंकि देखिए कि जब खुली ब्रोंकाइटिस थी तो कितना ईजिली सांस अंदर आ रही थी ना, हवा ईजिली गुजर के जा रही थी आपके लंग्स तक। लेकिन जब ब्रोंकाइटिस जो है हुआ, उसके नतीजे में ब्रोंकाई का रास्ता तंग हो गया, तो सांस भी जो है, हवा भी कम अंदर आएगी, इस वजह से सांस लेने में तंगी होती है। माइल्ड वीजिंग क्या होता है बेटा? इसका मतलब है खरखराहट की आवाज़ के साथ आना, कि जब एक नाली है, एक ट्यूब है, उस ट्यूब के अंदर बेटा म्यूकस की सिक्रीशन काफ़ी ज़्यादा हुई है, तो जब हवा मूव करके जाएगी ना, उसमें से तेज़ी से जाती है, छोटी सी हवा, कम अमाउंट जा रही है हवा की, तो उस वक्त जो है एक साउंड प्रोड्यूस होगी, खरखराहट की आवाज़ आप कह सकते हैं, वीजिंग साउंड या विसल साउंड कह सकते हैं, ठीक है। विसल साउंड के जैसे सीटी बजाने की आवाज़ है, तो कुछ ऐसी आवाज़ें आती हैं। और चिल्स, सर्दी लगना। तो क्या क्या सिम्टम्स हैं हमारे ब्रोंकाइटिस में? कफिंग होती है बेटा, फीवर है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ है, माइल्ड वीजिंग है, चिल्स है। अब मैं आपको बताऊं कि ये जो तीन है ये कॉमन है तीनों में, तो इसलिए आपने सिम्टम्स को बहुत अच्छे से याद रखना है। हिंट आपने अपने माइंड में रखना है कि कौन से ऐसे हैं जो सब में हैं और कौन सा है जो मिसिंग है किसी दूसरे में सिम्टम्स, ठीक है। कि सेपरेट क्वेश्चन भी आ जाता है कि symptoms of pneumonia, symptoms of bronchitis, symptoms of asthma. Ji next है नमूनिया। तो बेटे नमूनिया की डेफिनेशन है infection of lungs is called as pneumonia. और अगर ऐसा हो कि बोथ लंग्स अफेक्ट हो जाएं, क्या मैंने कहा कि बोथ लंग्स अगर अफेक्ट हो जाते हैं इस डिसऑर्डर से, तो हम उसे कहते हैं डबल नमूनिया। क्या नाम देते हैं? डबल नमूनिया, ठीक है। ओके, तो नमूनिया की कॉज क्या है? नमूनिया की कॉज है एक बैक्टीरिया है, ये बैक्टीरिया का नाम है, बैक्टीरिया क्या नाम है इसका? Streptococcus pneumonia. आप देख रहे हैं बेटा मैंने यहाँ पे अंडरलाइन किया है, बाकियों को नहीं किया, सिर्फ इसको किया क्योंकि साइंटिफिक नेम है। आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा है कि जब भी साइंटिफिक नेम आप हैंड रिटन लिखते हो तो क्या करते हैं, उसे अंडरलाइन करते हैं, ठीक है। तो इसलिए मैंने इसे अंडरलाइन किया है। क्या है बैक्टीरिया का नाम? स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया। वायरल इन्फेक्शन, और वायरल वायरस कौन सा है? वो इन्फ्लुएंजा वायरस। और नेक्स्ट है फंगल इन्फेक्शन। फंगल इन्फेक्शन हो सकते हैं, वायरल इन्फेक्शन हो सकते हैं, या फिर बैक्टीरिया जो है वो इसकी कॉज है। यहाँ से आपको ऐसे एमसीक्यू बन के आ सकता है, पिछले ब्रोंकाइटिस में भी ऐसे ही बन के आ सकता है कि what is the cause of pneumonia, और आपको लिखा हो कि स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया, ऑप्शन बी हो वायरल इन्फेक्शन, ऑप्शन सी हो फंगल इन्फेक्शन, और ऑप्शन डी हो कि ऑल ऑफ these. तो आपका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑल ऑफ these, ठीक है। तो बेटा नमूनिया की डेफिनेशन हो गई कि इन्फेक्शन ऑफ लंग है, सिंपली डेफिनेशन, और अगर बहुत लंग अफेक्टेड होंगे तो डबल नमूनिया कहेंगे। कॉजेज़ क्या हैं? ये तीन इसके कॉजेज़ हैं। अच्छा, तो जब ये जो कॉजेटिव एजेंट्स हैं, नमूनिया कॉज करने वाले जो एजेंट्स हैं, एंटर हो जाते हैं हमारे लंग्स के अंदर, तो क्या करते हैं? लंग्स के अंदर जाने के बाद ये हो जाएंगे लंग्स के अंदर सेटल डाउन, भाई आराम से जाके बैठ जाएंगे। और सेटल डाउन होने के बाद क्या क्या करेंगे?
अपनी ग्रोथ स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। और उस ग्रोथ के साथ साथ क्या होता है बेटे कि ना जो एल्विलाई है या लंग्स है उसके अंदर पस की सिक्रीशन शुरू हो जाती है, बहुत ज़्यादा पस रेशा कह लें बनना शुरू हो जाता है, एक लिक्विड बनना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो ये सारा काम करते हैं ये कॉजेटिव एजेंट्स, यानी कि इनमें से अगर बैक्टीरिया भी जाता है, वायरस जाता है या कुछ फंगल या फंगस स्पोर्स या इन्फेक्शन एंटर होते हैं तो ये जाएंगे, सेटल डाउन होंगे, वहाँ पे ग्रोथ स्टार्ट करेंगे और उसके नतीजे में पस की फॉर्मेशन कर देंगे बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो ये इसका मैकेनिज्म है किस तरीके से सारे काम करते हैं लंग्स के अंदर जाके। अब हमारे पास है कि नमूनिया के सिम्टम्स क्या है, कि हमें कैसे पता चलेगा कि नमूनिया है। तो पहला पॉइंट देखिए वही सेम है, मैंने उसी सीक्वेंस से यहाँ पर लिखा है ताकि आपको याद रह जाए ये चीज़। यहाँ पर भी देखिए cough, fever, shortness of breath, और यहाँ पर भी मैंने सेम लिखा है cough, fever, shortness of breath, यानी कि आपको ये तो कम अज़ कम याद है ना कि ये तीन जो है ये सेम रहेंगे नमूनिया में भी और ब्रोंकाइटिस में भी। लेकिन यहाँ पे कफ के आगे मैंने लिखा है स्पूटम प्रोडक्शन। स्पूटम किसे कहते हैं? बलगम को, यानी कि थूक के साथ। एक होता है ड्राई कफ और एक होता है इस तरह से, यानी कि स्पूटम प्रोडक्शन। जब भी आपको कफिंग होती है, खांसी होती है, तो ख़ुद ब खुद आप बलगम जो है आप फेंकते हैं, ठीक है, तो उसे कहते हैं कफ, स्पूटम प्रोडक्शन। फीवर है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ है, शिवरिंग है और पर्पलिश कलर है बॉडी का। शिवरिंग की आपको बहुत ज़्यादा कपकपाहट होती है, सर्दी लगती है बहुत ज़्यादा। उसके साथ यहाँ पे लिखा हुआ है पर्पल भी है और साथ ही साथ डस्की भी, लेकिन पर्पलिश ज़्यादा है क्योंकि ये मैंने खुद ऑब्जर्व किया है इस चीज़ को कि बॉडी का कलर बिल्कुल ही पर्पल हो जाता है। ऐसा क्यों होता है बेटा? इन सब के नतीजे में ना, क्योंकि देखो कि लंग्स के अंदर मौजूद जो एल्विलाई है जहाँ पर गैशियस एक्सचेंज का प्रोसेस होना है, उसके अंदर जब सारी के सारा ये चीज़ भर जाएगा पस से, तो मुझे बताएं कि हवा तो अंदर एंटर होगी नहीं अच्छे से, हवा ही नहीं एंटर हुई, ऑक्सीजन ही नहीं आई, फिर एक्सचेंज ऑफ गैसेस भी नहीं हुआ, तो इस वजह से ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। और ऑक्सीजन की कमी के नतीजे में फिर क्या होता है कि हमारा जो ब्लड है ना वो डीऑक्सीजनेटेड होना शुरू हो जाता है। वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फिर पूरी बॉडी में जब घूमता है तो वो पर्पलिश सा कलर कर देता है। यही रीज़न हो सकती है कि पर्पल कलर हो जाता है बॉडी का नमूनिया के सिम्टम्स के दौरान। तो ये सिम्टम्स है पांच, coughing with sputum production, fever है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ है, शिवरिंग है, पर्पल कलर है या डस्की कलर है, ठीक है। उसके बाद बेटा इसका ट्रीटमेंट भी यहाँ पे लिखा हुआ है। ट्रीटमेंट क्या है इसका? ब्रोंकाइटिस का ट्रीटमेंट नहीं लिखा हुआ, लेकिन आप देखेंगे कि नमूनिया का और एस्थमा का ट्रीटमेंट लिखा हुआ। तो जाहिर सी बात है कि जो जो उन्होंने ट्रीटमेंट्स जो हेडिंग दी हुई हैं वो उसी से रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे। ट्रीटमेंट ऑफ ब्रोंकाइटिस नहीं पूछेंगे वो आपसे पेपर में, तो इससे रिलेटेड आपने परेशान नहीं होना है। तो ट्रीटमेंट क्या है नमूनिया का? वैक्सीन्स और एंटीबायोटिक्स यूज़ की जाती हैं। वैक्सीन्स किससे रिलेटेड यहाँ पे लिखा हुआ है कि स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया से रिलेटेड वैक्सीन्स बनाई जाती हैं जो कि फिर उन पेशेंट्स को दी जाती हैं ताकि क्या हो सके, उनकी ग्रोथ वगैरह को रोका जा सके। एंटीबायोटिक्स का बेसिकली काम यही होता है। एंटीबायोटिक्स क्या करती हैं, ये बैक्टीरिया की ग्रोथ को, बैक्टीरिया की ग्रोथ को या तो रोकती हैं या फिर बैक्टीरिया को किल कर देती हैं। तो इस तरीके से क्या होता है कि बैक्टीरिया मज़ीद ग्रोथ नहीं करता है और बाकी वाले भी जो हैं पहले वाले उन्हें भी किल कर दिया जाता है ताकि मज़ीद स्पूटम ये पस क्रिएट ना हो और जो भी ये डैमेज कॉज करे मज़ीद ना हो, ठीक है। तो आज के लेक्चर में हमने क्या देखा है जी बेटे, आज के लेक्चर में हमने Respiratory Disorders डिस्कस किए हैं, उनमें से आज हमने सिर्फ दो देखे हैं, ब्रोंकाइटिस देखा है और नमोनिया देखा है, ठीक है। ब्रोंकाइटिस में हमने कहा कि इसमें इन्फ्लेमेशन हो जाती है ब्रोंकाई या ब्रोंक्यूल्स की। फिर हमने कहा कि ये किस वजह से होती है, वायरस, बैक्टीरिया और केमिकल इरिटेंट्स की वजह से होती है। इसकी दो टाइप्स हैं। उसके बाद हमने देखा है कि सिम्टम्स क्या हैं, नमोनिया क्या है, डबल नमोनिया क्या होता है, ये भी सवाल पूछा जा सकता है, what is double pneumonia, causes क्या है इसकी, सिम्टम्स क्या हैं और ट्रीटमेंट क्या है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, इंशाल्लाह हम नेक्स्ट video के साथ दोबारा आएंगे, उसमें हम लास्ट वाला जो एक पॉइंट हमारा अस्थमा रह गया है और एक लास्ट टॉपिक है हमारा स्मोकिंग से रिलेटेड, उसे डिस्कस करेंगे। video पसंद आ जाती है बेटा तो लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। अल्लाह हाफिज़।